तो हलो और वेलकम फ्रेंट्स आजकी यह जो वीडियो है यह वीडियो है टैली प्रैंट को लेकर पर साध आप भी अगर बेगिनर हैं तो ऐसी प्रॉब्लम आपके साथ भी हो सकती है अब क्या प्रॉब्लम है आइए देखते हैं यहां से सबसे पर एक कंपनी में आते हैं तो पर दिखाई तो देता है लेकिन कभी-कभी ये off रहता है और ये अगर off रहे तो इसे on कैसे किया जाए समस्या इसी बात करते है ठीक है सवाल मुझसे पुछा गया है तो जबाब मैं देता हूँ देखिए अगर ये off है अगर ये off है तो इसलिए off होगा कि keyboard से अपने F12 का बटन दबाया होगा ये पहले से भी off रहा होगा तो इसको earn करने का तरीका क्या है देखिए पहले मैं off कर देता हूँ तो देखिए यहाँ buy दिख रहा है और दूसरी चीज यह है कि यहाँ पर आपको change mode दिखाई देगा क्लिक करिएगा इस पर और इसे single entry देखिए ये situation कभी ऐसी हो जाती है आपके साथ अब लिख भाई during voucher entry इसको yes कर दिएगा बस इसको yes करके control लेकर दिए बस आपका काम हो गया यहाँ पर आपको जाना है change mode पर आप इसके shortcut key भी इस्तमाल कर सकते है control h और इसे बना जीज़े double entry क्या बनाना है double entry बनाना है और यहां पर देखिए यह आ रहा है debit तो debit आ रहा है तो credit बनाने के लिए यहां CR टाइप कर दिए रहते हुए ठीक है तो यह debit और credit आने लगेगा असान है ठीक है